सबी दर्सकों को मेरा नमस्का आज मैं अपने एंटर्टेन्मेंट चैनल के लिए मैं खुदी एक उपमा बनाई हूँ जो कि इडली से बना हुआ है ठीके तो ये जो उपमा में बनाई हूँ मैं आपको डिटेल्स बताने वाली हूँ उसके लिए क्या-क्या इंग्रेडियन्स चाहिए और कैसे बना सकते हो जो कि कभी कभर उपमा के लिए जैसे सूजी चाहिए लेकिन इस उपमा के लिए आपको इडली चाहिए ठीके चाहे आप इडली घर में बना सकते हैं या तो फिर करिश सकते हैं ठीके अब जहते हैं उसके लिए क्या-क्या आप लोग को लेना तेल आप लेंगे आवश्यक के हिसाब से एक चामच स्वात के अनुसार नमक अगर आप लोग मीठा खाना पसंद करेंगे तो इसमें आप चीनी भी डाल सकते हैं और अगर आप लोग को बहुत तीखा खाना है तो आप कोई भी मसाला पाउडर डाल सकते हैं लेकिन ये मेरा मस काच मिनिट चाहिए पहले सब्जी जो आप डालने जा रहे हैं और पहले से काट लीजिए और इसको छोटा-छोटा टुकरों में काटीए ठीक है आभी देखिए मैं काट के पहले किसे सभी चीज तैयार कर चुकी हुए समय वेस्पना करते हुए आप दिखा रहे हूं चली सभी सब्जी को काटने के बाद कराई में थोड़ा सा टेल डालके सभी सब्जी को एकी साथ डाल देजिए और मैं पहले से ये वाला कर के दिखा रहे हूं इसलिए कि आप लोग का चाइम वेस्ट ना हो और हम लोग तोड़ा आगे और कुछ देख सके और कर सके देखिए अ अच्छी तरह से सभी सब्जी प्यास के साथ आते ही की साथ ही मिला दीजिए करीप पता भी डाल दीजिए तो क्या है कि एक इनिक स्टाइल में बनेगा कि थोड़ा थोड़ा करके एक एक चीज बनाने से थोड़ा टाइम वेस्ट होगा इसलिए और अभी देखिएगा इड करते हैं उसमें आप डाल दिजिए फिर सभी को कि एक बार और और करके थोड़ा हलका सा पानी दालना होगा आपको इस पहले प्राइ कर दीजिए देखिए मैं थोड़ा सा खालका सा पानी डाल ली हूं ताक इस अभी केसाब और चीज गुल मिल जाए देखिए अभी थोड़ा थोड़ा आप एक दम प्राई किजिए क्योंकि इडली का कटिंग पीस जो है वो तूटे ना अभी देखिए लगबग मेरा हो गया है यह पांच मिलिल लगेगा आपको ज्यादा टाइम नहीं लगेगा आप इडली खरिच सकते या तो घर में बना सकते हैं ठीक है अभी देखिए मैं सॉस मिला रही हूं चीली सॉस और टमाटो सुस एक की साथ आप मिला सकते अगर आप मिलाना नहीं चाते तो खाने के ताइम में मिला सकते हैं और तो यह लोजों मिलाने से भी टेस्टी रहेगी देखिए अभी और थोड़ा सा बॉइल करने के लिए छोड़ दीजिए की थोड़ा थोड़ा कलर आरा रहा है दीरे दीरे आप अबजर किजी जैसे की हलका सा देखिए सबीचीज फ्राइए हो गया और गूल में भी गया एक एक दूसरे के साथ, देखिए अभी काफी कलर आ रहा है, क्या है कि खाने का चीज है, थोड़ा सुंदर दिखिए, और अच्छा लगता है खाने के लिए, ये एकदम सिंपल प्रोसेस है, इडली का अपमा जो है, रशीपी, अभी देखिए, पूरा पूरी है आपका, गुल मि गया, अब इसके बाद क्या करना है आपको, एक प्लेट लाइए, फिर इसके बाद आपको सर्फ करना है, और सॉस के साथ, देखिए काफी अच्छा लग रहा है, ये सबजी के लिए आपको पांच मिनिट लगेगा, और ये तीन मिनिट, मतलब आपका पूरा आठ मिनिट के अंदर आपका इडली उपमा तयार, और जिसको भी खाने के लिए देंगे कोई मना नहीं करेगा, हाँ, और एक चीज है कि अगर आपको थोड़ा मीता चाहिए, तो बनाने के टाइम में थोड़ा सुगर भी आप चीनी भी आड़ कर सकते हैं, सब कर आड़ कर सकते हैं, देक किया आपका इडली उपमा तयार,